Good evening everyone, welcome back to Adda247 IAS। दोस्तों मैं हूं Ankit Chaudhary और चार बज गए हैं। हमारी All Subjects की क्लास आपने जैसे डिमांड रखी थी, आपने जैसे मुझसे कहा था कि सर पॉलिटी तो बहुत अच्छा हो गया है, अब इन्वायरमेंट और आर्ट और कल्चर और हिस्ट्री उसको भी पक्का करा दीजिए, क्योंकि हमने काफ़ी समय ज्योग्राफी और इकोनॉमी के तो सेशंस लिए हैं और हमने ज्योग्राफी और इकोनॉमी की काफ़ी प्रैक्टिस भी की है। तो आज के इस सेशन में आपको बेटा काफ़ी सारे क्वेश्चन मिलेंगे, किसके? इन्वायरमेंट के भी और आर्ट और कल्चर के भी क्वेश्चन आपको इस सेशन में मिलेंगे। तो सेशन में आपको इकोनॉमी तो सीखने को मिलेगा, ज्योग्राफी भी मिलेगा, लेकिन उसके साथ साथ आज आर्ट और कल्चर और आपकी इन्वायरमेंट और इकोलॉजी के क्वेश्चंस भी मैं कवर कराने वाला हूं। और एक चीज़ और, एक चीज़ और, ये जो क्वेश्चंस मैं कवर करा रहा हूं बेटा आपको, ये करंट अफेयर्स से लिंक होके होंगे, तो ये मत सोचना कि करंट अफेयर्स छूट जाएगा, करंट अफेयर्स भी कवर हो जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो जो मेरे साथ जुड़ गया एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, सभी के सभी लाइक और शेयर कर दीजिएगा सेशन को। सेशन में आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। अच्छा, क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले एक बार आपको बस इतना याद दिला दूं, इतना रिमाइंड करा दूं कि महापैक उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का हो गया है, अट्ठारह महीने मतलब डेढ़ साल की वैलिडिटी के साथ मिल रहा है। मेरा कूपन कोड लगा लोगे तो डिस्काउंट के साथ साथ मेरी मेंटोरशिप भी आपको मिल जाएगी। और महापैक का एडवांटेज क्या है, इसमें सारे बैच आ जाते हैं, सारे के सारे बैच। तो मतलब चाहे फाउंडेशन बैच हो, चाहे रिवीजन बैच हो, चाहे सुपर फास्ट बैच हो, चाहे सी सैट हो, जी एस हो, करंट अफेयर्स हो, आंसर राइटिंग हो, एस्से राइटिंग हो, इंटरव्यू की गाइडेंस हो, मेंटोरशिप हो, सब इसमें है। और अगले डेढ़ साल तक ये सब जो आते रहेंगे, ये नए बैचेस जो आते रहेंगे वो भी आपको मिल जाएंगे। और ऑप्शनल्स भी हैं इसमें। बस करना क्या है, वाई थ्री सिक्सटी फाइव लगाना है, वाई तीन सौ पैंसठ और जुड़ जाना है। वाई थ्री सिक्सटी फाइव लगाओ और जुड़ जाओ। अगर आप 2024 की ही तैयारी कर रहे हैं और आप इंडिविजुअल बैचेस चाहते हैं तो क्रैश कोर्स भी है और क्रैश कोर्स के साथ साथ टेस्ट सीरीज भी है। आप कॉम्बो भी ले सकते हो और आप चाहो तो इंडिविजुअली क्रैश कोर्स और इंडिविजुअली टेस्ट सीरीज ले सकते हो। बस इतना याद रखना, अगर आप क्रैश कोर्स या कोई बैच ले रहे हो या कॉम्बो ले रहे हो तो कोड है वाई थ्री सिक्सटी फाइव। लेकिन अगर आप टेस्ट सीरीज ले रहे हो, टेस्टथॉन टेस्ट सीरीज अलग से ले रहे हो तो कोड है वाई थ्री सिक्सटी फाइव के आगे S, Y three sixty five S, ठीक है। और जो मेरे साथ जुड़ना चाहता है डेली बेसिस पे यूट्यूब पे तैयारी करना चाहता है, आप यहाँ जुड़ सकते हैं। Mains answer writing by Ankit sir, class की पीडीएफ, मेरी क्लास का लिंक, क्लास का नोटिफिकेशन बच्चे सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक। चलो पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। लो भाई, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, अटेम्प्ट कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है इकोनॉमी का, सेबी के ऊपर सवाल है, securities and exchange board of India. तो पहला क्वेश्चन जो है हमारा वो है इकोनॉमी वाला। <clears throat> चलो भाई, पहला इकोनॉमी का क्वेश्चन है, देख लेते हैं। बेसिकली सेबी के ऊपर सवाल किया जा रहा है, security and exchange board of India. बेटा 1991 से पहले, 1991 से पहले अगर आप भारत की बात करोगे तो इंडिया एक क्लोज्ड इकोनॉमी ज़्यादा हुआ करता था। क्लोज्ड इकोनॉमीज वो होती हैं जो पूरी दुनिया के साथ बहुत ज़्यादा व्यापार नहीं करती। क्लोज्ड इकोनॉमीज में बाहर की कंट्रीज की जो कंपनीज है, एमएनसीज है, उन्हें देश में आकर व्यापार करने की आज़ादी नहीं दी जाती। So India was basically a closed economy 1991 से पहले। लेकिन 1991 के बाद हमें पता है हमने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन अपनाया, हमने अपनी इकोनॉमी को ओपन अप किया और उसके बाद एमएनसीज इंडिया में आने लग गई। 1991 के बाद आपको देखने को मिलेगा कि इंडिया में अलग अलग सेक्टर्स, क्योंकि यहां पर प्राइवेट सेक्टर आ गया है अब, भाई पहले तो केवल सरकारी कंपनियां काम कर रही थी, लेकिन अब प्राइवेट कंपनीज भी आ गई और प्राइवेट कंपनीज का मोटिव होता है प्रॉफिट जनरेशन। ये लोक हित में काम नहीं करती, ये अपने हित में काम करती है। तो इन्हीं को विनियमित करने के लिए, इन्हीं को रेगुलेट करने के लिए सरकार को अलग अलग क्षेत्रों के लिए अलग अलग रेगुलेटर्स बनाने पड़े, जिसमें से एक सेबी भी है, security and exchange board of India. SEBI का बेसिक फंक्शन जो है वो इंडिया में जो सिक्योरिटी मार्केट है उसको रेगुलेट करना है। सिक्योरिटी मार्केट का मतलब क्या है? हमारे यहाँ जो शेयर बाजार होता है बेसिकली उसकी मैं बात कर रहा हूं, उसको विनियमित करना है। तो ये जो हमारी प्राइमरी मार्केट है, प्राइमरी मार्केट जब पहली पहली बार शेयर रिलीज किए जाते हैं तो उसे कह दिया जाता है प्राइमरी मार्केट, जिसे आप कहते हैं आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। तो ये उसको भी विनियमित करती है, ये उसे भी रेगुलेट करती है। एक सेकंड कलर चेंज कर लूं मैं पेन का। हाँ, ये उसे भी विनियमित करती है, उसे भी रेगुलेट करती है। इसके साथ साथ secondary market, secondary market basically आपका शेयर बाजार होता है। आपने देखा होगा ना, शेयर बाजार में शेयर खरीदे जाते बेचे जाते वो, तो सेकेंडरी मार्केट उसे भी विनियमित करता है। म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड भी इसी का पार्ट हो जाता है, तो उसको भी रेगुलेट करता है। इसके साथ साथ शेयर बाजार की अगर बात की जाए तो शेयर बाजार में बाहर का पैसा भी लगता है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट जो है एफआईआई वो भी लगता है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, तो ये उसे भी विनियमित करेगा, उसे भी रेगुलेट करेगा। और इसके साथ साथ भारत में जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या होती है? बड़ी बड़ी कंपनीज है, ये अपने शेयर निकालती हैं।
आप किस कंपनी में शेयर लगाना चाहोगे? वो कंपनी जो मुनाफे में है और आपको मुनाफा देगी, आपको प्रॉफिट देगी। पता कैसे चलेगा? उसके लिए होते हैं credit rating agencies. Credit rating agencies क्या करती हैं, ये अलग अलग कंपनियों को स्टडी करके, उनके बिजनेस मॉडल को स्टडी करके, उनके प्रॉफिट को देखते हुए उन्हें क्रेडिट रेटिंग देती हैं। जिसकी क्रेडिट रेटिंग जितनी बेहतर होती है, इसका मतलब यह है वो कंपनी उतनी स्टेबल है, उसमें अगर आप पैसा लगाएंगे तो आपको रिटर्न मिलेगा और आपका पैसा जो है डूबने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज जो है इनको भी रेगुलेट करने का काम सेबी कर रहा है, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं सिक्योरिटी मार्केट जो है, हमारी शेयर बाजार जो है उसी से लिंक हो जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। पांचों की पांचों को रेगुलेट करने का, विनियमित करने का कार्य करता है हमारा security and exchange board of India SEBI. लो भाई next, with reference to Indus valley sites, Indus valley sites की बात हो रही है। हाँ भाई, इंडस वैली सिविलाइजेशन पे पहुंच गए हैं। देख रहे हो, मैंने कहा था तुमसे कि सारे के सारे सब्जेक्ट अब कवर होंगे। अब ये जो टेंशन चल रही थी तुम्हें, ये खत्म हो जाएगी तुम्हारी, तो चिंता मत करना अब। <clears throat> Indus valley site located on river, ध्यान से करना इसे अटेम्प्ट। बहुत सारी, बहुत सारी साइट्स हैं और बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारी साइट्स हैं और बहुत सारे नाम हैं बच्चे, तो ध्यान से, ध्यान से करना। <clears throat> Good afternoon, good afternoon. Only two correct हैं, चलो भाई देख लेते हैं ओनली कितनी <laughs> करेक्ट होगी। अच्छा, तुमने एक चीज ऑब्जर्व की, ऑप्शंस, ऑप्शंस इंटरचेंज है, देख लिया था। ऑल फोर पहले लिखा हुआ है, ओनली वन बाद में है, ओनली टू बाद में, ओनली थ्री बाद में है। कंफ्यूज तो नहीं होगा इससे? ऑप्शंस इंटरचेंज है। पहली चीज तो ये, ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है, ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है और ऑप्शंस भी इसमें मैंने गड़बड़ कर दिए हैं। इसका करेक्ट आंसर है बेटा ऑप्शन नंबर ए। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
ये सभी साइट्स जो है और इनके साथ ये जो नाम दिए गए हैं नदियों के, ये बिल्कुल सही हैं। अगर हम बात करते हैं अमरी की, तो ये इंदस नदी पर ही पड़ता है, इंदस नदी के किनारे ही बसा हुआ शहर है। आमरी बेसिकली पाकिस्तान का जो सिंध का इलाका है, सिंध प्रांत है, वहां पर पड़ता है और ये हड़प्पन साइट है। तो मोहनजोदाड़ो का जो एरिया है, मोहनजोदाड़ो के पास, ठीक है, मोहनजोदाड़ो का जरिए। सर प्रीलिम बूस्टर प्रोग्राम वाली क्लास अवॉइड कर दे क्या, आपकी इनफ है क्या? भाई यार देखो, मैं ये तो नहीं कह पाऊंगा अवॉइड कर दो या नहीं, मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ मेरी क्लास अगर आप कर लोगे तो हाँ, आपका एग्ज़ाम क्लियर कराने के लिए मैं आपको काफ़ी आगे तक ले जाऊंगा। उसके बाद तो देखो आपकी भी अपनी मेहनत है, बट हाँ मैं अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ रहा। तो क्लास कर लोगे, बहुत कुछ समझ जाओगे, बहुत कुछ सीख जाओगे, करंट अफेयर्स भी हो जाएंगे। तो अमरी ये पड़ता है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के सिंध में, बिल्कुल सही है। ऐसे ही सुक्तागेंदौर दश्त नदी के किनारे है, कालीबंगन घग्गर के किनारे है और लोथल भोगवा, भोगवा नदी के किनारे है। अच्छा मैं कुछ सवाल पूछना चाहूंगा इन्हीं से रिलेटेड, जरा मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से जवाब देना। सुक्तागेंदौर हम किताबों में ये नाम पढ़ते हैं, सुक्तागेंदौर हम किताबों में नाम पढ़ते हैं, इंदस वैली साइट है, एक बहुत फेमस साइट है। ये किस लिए फेमस है, यहाँ पर क्या मिला था? क्या कोई अवशेष मिले थे, कोई बर्तन मिले थे, कोई मूर्ति मिली थी, क्या मिला था? Why is why is this particular site famous? ऐसे ही लोथल, लोथल, लोथल किस लिए फेमस है, लोथल किस लिए फेमस है? और बच गया कालीबंगन, तो आप मुझे बताइए कालीबंगन कहां पड़ता है? तो देखिए तीन सवाल पूछे मैंने आपसे, जरा ध्यान से जवाब दीजिएगा। मैंने कहा सुक्तगेंदौर ये फेमस क्यों है, लोथल ये क्यों फेमस है, और तीसरा सवाल मेरा कालीबंगन जो है ये कहां पर पड़ता है। मुझे इन तीन सवालों के जवाब कमेंट सेक्शन में दे दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ लेकर चल रहा हूं मैं आपको। लीजिए ये आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर करना है और जो मैंने सवाल पूछा है इनका भी आंसर करना है। सुक्तगेंदौर हॉर्स की वजह से है, चलिए ठीक है। लोथल, लोथल पोर्ट की वजह से, एंशिएंट डॉकयार्ड, बिल्कुल सही कहा तुमने। तो सुक्तगेंदौर जो है वो है हॉर्स, फिर लोथल वो किस लिए है, डॉकयार्ड। डॉकयार्ड वो होता है बेटा जहां पर शिप्स पार्क किए जाते हैं, जहां पर जो शिप शिप होते हैं वो पार्क किए जाते हैं। कालीबंगन है राजस्थान। कालीबंगन क्यों फेमस है, किसी चीज के लिए फेमस है? कालीबंगन किसी चीज के लिए फेमस है क्या? हाँ बेटा कालीबंगन किसी चीज के लिए फेमस है, खेती के लिए फेमस है। प्लॉ फील्ड, चलो अच्छी बात है, पता है तुम्हें। Lothal Manchester of Indus valley civilization, चलिए अच्छी बात है। बैंगल्स के लिए फेमस है, चूड़ी बनाने का कारखाना था यहां पर, चलो अच्छी बात है, पता है तुम्हें सारी चीजें, चलो वेरी गुड, बढ़िया। अब देखो जब इतना आता तो टेंशन नहीं लेते, काफी चीजें पता है ना तुम्हें, तो चिंता मत करना। अब कॉन्फिडेंस, खुद पे भरोसा जो है ना, वही लाइन के उस पार ले जाएगा, कट ऑफ मीट करवाएगा। उस भरोसे को रखना आता है तुम्हें, चीजें आती हैं। आयनोस्फीयर की बात हो रही है बेटा, आयनोस्फीयर आयन मंडल, आयनोस्फीयर आयन मंडल। देखिए बेसिकली अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं एटमॉस्फेयर की, वायुमंडल की, अगर आप वायुमंडल की बात करोगे, अगर आप एटमॉस्फेयर की बात करोगे, तो एटमॉस्फेयर में अलग अलग लेयर्स हैं, अलग अलग परतें हैं हमारे वायुमंडल में। सबसे निचली परत क्या है? वो है ट्रोपोस्फेयर, वो है, अरे पूरा का पूरा मैंने एटमॉस्फेयर ही हिला डाला तुम्हारा पूरा का पूरा। हाँ भाई, तो सबसे निचली लेयर है ट्रोपोस्फेयर, क्षोभ मंडल, उसके ऊपर है स्ट्रेटोस्फेयर, समताप मंडल, फिर है मीजोस्फेयर, मध्य मंडल, फिर है थर्मोस्फेयर और लास्ट में एग्जॉस्फेयर, बाह्य मंडल। अब यहां पर कहीं आयनोस्फीयर तो आपको दिखाई दी नहीं। बेसिकली है क्या, आयनोस्फीयर वो लेयर है हमारे एटमॉस्फेयर की जहां पर आपको चार्ज पार्टिकल्स मिलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स हो गए, न्यूट्रॉन्स हो गए, वो मिलते हैं चार्ज पार्टिकल, हमारी चार्ज गैसेस मिलती हैं आपको। तो यहां सन से आने वाली जो रेडिएशन है उसकी वजह से ये गैसेस और ये पार्टिकल्स जो है ये चार्ज्ड अप हो जाते हैं, वो मिलते हैं। और इसकी जो शुरुआत होती है आयन मंडल की, आयनोस्फीयर की जो स्टार्टिंग होती है वो हो जाती है आपके मध्य मंडल मीजोस्फीयर। तो ये जो आपकी मिडिल लेयर है मीजोस्फीयर है, मध्य मंडल, मध्य मंडल से ही उसकी शुरुआत हो जाती है और वो आपके एग्जॉस्फेयर तक फैली हुई है। तो लगभग 50 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, क्योंकि जो आपका मीजोस्फीयर है, मध्य मंडल है, उसकी शुरुआत कहां से हो जाती है? उसकी शुरुआत हो जाती है आपकी 50 किलोमीटर से। तो लगभग लगभग 50 किलोमीटर से उसकी शुरुआत हो जाती है और वो एग्जॉस्फेयर तक फिर फैली हुई है। अब हमारी जो आयन मंडल है, आयनोस्फीयर है, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पता है क्यों ये जरूरी होती है हमारे लिए? कम्युनिकेशन के लिए। अब देखिए, अगर आप पृथ्वी पर हैं, आप लैंड पर हैं, आप ये मान लीजिए लैंड पर आप यहां हैं इस स्पॉट पर, अगर आप इस स्पॉट से ट्रांसमिशन करना चाहेंगे तो आप यहां पर नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि पृथ्वी जो है हमारी वो कर्व्ड है, वो क्या है, वो गोलाकार है, कर्व्ड है। तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक अगर आपको सिग्नल्स भेजने हैं वो बहुत मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो कर्व्ड सरफेस है, इस वजह से आप ज्यादा दूर तक देख नहीं पाते और ज्यादा दूर तक आप डायरेक्ट सिग्नल्स नहीं भेज सकते। तो आप क्या करते हैं, आप यूज करते हैं हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स की। आप इन रेडियो वेव्स को ऊपर की तरफ छोड़ते हैं ऐसे, ये आयन मंडल से आपके आयनोस्फीयर से टकराती है और ये नीचे की तरफ रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है। तो इसकी वजह से हमारी अर्थ के ऊपर लॉन्ग डिस्टेंसेस पे कम्युनिकेशन पॉसिबल हो पाता है, इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, तो एक बार जरा आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का। Ionosphere is a layer of the earth's atmosphere that is made up of charge, atom, molecule and electron. बिल्कुल सही बात है। ठीक है, तो ये आवेशित परमाणुओं, अणुओं और इलेक्ट्रॉन से बनी हुई है, बिल्कुल सही बात है। It stretches from 50 kilometres to over 1000 kilometre above the earth, बिल्कुल सही बात है। ये 50 किलोमीटर से शुरू हो जाती है और 1000 किलोमीटर से भी ज्यादा ऊपर की तरफ फैली हुई है। It is located below mesosphere, यह मध्य मंडल के नीचे स्थित है। नहीं, यह मध्य मंडल में भी स्थित है। मध्य मंडल के बाद जो तापमंडल आता है थर्मोस्फीयर, उसमें भी है, और उसके बाद जो एग्जॉस्फेयर आता है बाह्य मंडल, उसमें भी स्थित है। तो ये उन तीनों लेयर्स का पार्ट है, उन तीनों लेयर्स में आपको मिल जाती है। तो ये गलत हो जाएगी, थर्ड वाली गलत है। Satellites and communication system can not function in this layer. इस लेयर की वजह से ही तो हमारे यहाँ कम्युनिकेशन हो पा रहा है रेडियो फ्रीक्वेंसी, रेडियो वेव्स का यूज करके। ये भी गलत है। तो पूछा गया करेक्ट, बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। दो स्टेटमेंट जो है वो हमारी करेक्ट हो जाएंगी, कौन सी वाली, पहली और दूसरी वाली। ठीक, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। Next question, big splat. Big splat के बारे में पढ़ा होगा आपने, रिसेंटली न्यूज में रहा था big splat. Good evening, good evening. Recently news में था बिग स्प्लैट। अच्छा, लाइक और शेयर कर देना। और आज क्लास थोड़ी जल्दी छोड़ूंगा क्योंकि मेरी पेड क्लास है इसके बाद पाँच बजे से सात बजे तक। सो फ्रॉम फाइव टू सेवन आज मेरी क्लास है, जो आपका प्रीलिम्स जैते बैच है उसमें, तो क्लास जल्दी छोड़नी है मुझे आज दस मिनट, है ना। आज क्लास जल्दी छोड़ूंगा, तो जल्दी जल्दी क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लो और लाइक और शेयर कर देना सेशन को। देखिए बिग स्प्लैट है क्या? बेसिकली बहुत सारी थ्योरीज आई थी कि हमारा मून कैसे बना, चंद्रमा का निर्माण कैसे हुआ, उसको लेकर काफ़ी सारी थ्योरीज है। आज भी एक एक मत नहीं है साइंटिफिक कम्युनिटी, जो हमारे साइंटिफिक हैं, जो हमारे ज्योग्राफर्स हैं वो इस बात को लेकर उनमें यूनैनिमिटी नहीं है, एक मत नहीं है कि चंद्रमा कैसे बना। लेकिन सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल थ्योरी पिछले कुछ डेकेड्स में जो रही है वो है बिग स्प्लैट। ये माना जाता है कि मार्स के आकार का एक बड़ा सा ग्रह, जैसे हमारी पृथ्वी ऐसी मार्स ग्रह है, तो मार्स प्लैनेट के साइज का एक बहुत बड़ा प्लैनेट जो है ये कहा जाता है कि अर्थ से आके टकराया होगा, और जब ये अर्थ से आके टकराया तो उसकी वजह से अर्थ पे चेंजेस आए। एक चेंज ये था कि अर्थ में से डेब्री, डेब्री का मतलब होता है बेटा कूड़ा एक तरीके से, भाई जब कोई चीज टकराएगी किसी से तो वो टूटेगी भी, और टूटने के बाद वो जो पत्थर है, वो जो पूरा कूड़ा है, वो एटमॉस्फेयर, वो सॉरी, वो यूनिवर्स में या आपका जो स्पेस है उसमें चला गया, और धीरे धीरे करके वो एक साथ इकट्ठा हो गया और उससे बना है आपका चंद्रमा। इस पूरी थ्योरी को कहा जाता है बिग स्प्लैट थ्योरी, कि भाई एक बहुत बड़ा स्प्लैट, स्प्लैट का मतलब क्या है कि एकदम आपस में टकराव जो है वो हुआ, इसी को कहा जाता है बिग स्प्लैट थ्योरी, जिससे कहा जाता है चंद्रमा आपका बना था। कई लोग ये भी बोलते हैं कि ये प्लैनेट जहां के टकराया था आज की तारीख में वही पैसिफिक ओशन है, तो प्रशांत महासागर का जो इलाका है वहीं से ये डेबरी निकला था, वहीं से मलबा निकला था और उसी मलबे से बना है आपका चंद्रमा। अर्थ का और मून का जो कोर है वो भी सिमिलर है। हमारा जो कोर है वो किससे बना है? नीफे, निकल और फेरस। जो मून है, मून का भी जो कोर है, क्रोड़ है, वो किससे बना है? वो इसी से बना है, आयरन से बना है। तो इसीलिए कहा जाता है कि भाई मून और सन, वो मून और अर्थ जो है वो सेम मटेरियल से बने होंगे। तो the collision between earth and Mars size leading to the formation of moon, A है बेटा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो याद रखना बिग स्प्लैट थ्योरी मून के फॉर्मेशन से रिलेटेड है कि अर्थ के साथ आके एक प्लैनेट टकराया, उससे डेबरी निकला, मलबा निकला, वही मलबा आज की तारीख में चंद्रमा बन चुका है। ए है इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। लो भाई नेक्स्ट, अगले सवाल पर आ जाओ। Geography, Indian geography map, map based exercise, consider the following statement, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर ले बेटा, कर ले। Sir I am from Vrindavan, hello hello बेटा, वृंदावन से हैं आप तो, वृंदावन से हैं आप। अच्छा आज सुबह जिसने क्लास नहीं देखी ना, आज सुबह वाली क्लास ज़रूर देख लेना। आज सुबह की क्लास में हमने बहुत हंसी मजाक किया था, इसलिए मैं कह रहा हूँ। आज तो सुबह वाली क्लास में मुझे लग रहा है हमने बहुत ज़्यादा हंसी मजाक किया था, क्या बोलते हो, है ना?
चलो भाई इसका आंसर देख लें, और एक बार फिर से आप लोग हेलो बोल दीजिएगा। हो सकता है मैम अभी भी क्लास में बैठी हूँ, देख रही हूँ, है ना, तो आप हेलो उन्हें अभी भी बोल सकते हैं, सुबह तो आपने बोल ही दिया था। <laughs> चलो इसका आंसर देख लेते हैं। इंडियन ज्योग्राफी पे बेस्ड है बेसिकली, और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ से पास हो रहा है, या फिर इंडिया का बॉर्डर पाकिस्तान से कौन-कौन से राज्यों से लग रहा है, या उत्तर प्रदेश का बॉर्डर कितने राज्यों से लगता है। सवाल जो है बेसिकली उससे रिलेटेड है और पूछा जा रहा है करेक्ट। तो पहले तो देख लेते हैं, Uttar Pradesh does not have a border with Chhattisgarh. कितनों को लगता है कि उत्तर प्रदेश का बॉर्डर है छत्तीसगढ़ के साथ? मुझे तो लगता है कि है, मुझे पर्सनली लगता है कि उत्तर प्रदेश का बॉर्डर है छत्तीसगढ़ के साथ। चलो कोई बात नहीं, एक बार देख ही लेते हैं है या नहीं है, है ना। मैं तो ये मानता हूं प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता क्या है, मतलब एविडेंस है हमारे पास जब, तो हम क्लियरली देख ही लेते हैं भाई क्या है। लो भाई, जिसको लग रहा था कि उत्तर प्रदेश का बॉर्डर छत्तीसगढ़ के साथ नहीं लगता, अब आप देख सकते हैं, ये देखो। जिला बता सकते हो, डिस्ट्रिक्ट बता सकते हो कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसका बॉर्डर छत्तीसगढ़ के साथ लग रहा है उत्तर प्रदेश में? तो ये तो है, ये तो है। अब दूसरी बात आती है, दूसरी बात आती है बच्चे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो कहां कहां से पास होता है। एक और सवाल था ना इसका कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर थर्ड वाली स्टेटमेंट में कहां कहां से पास हो रहा है। तो अगर आप देखोगे ये रहा मणिपुर, बेटा ये है मणिपुर का इलाका, और इसके नीचे है मिजोरम। अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को स्टडी करोगे तो मेरे हिसाब से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो पश्चिम बंगाल से होगा त्रिपुरा, और वहां से मिजोरम से निकल जाएगा। मणिपुर से वो पास नहीं होगा, मणिपुर के साउथ से पास होगा, वो दक्षिण से पास होगा। और तीसरी वाली स्टेटमेंट जो थी वो स्टेटमेंट थी बेसिकली कि इंडिया का बॉर्डर, इंडिया का बॉर्डर पाकिस्तान से जो लग रहा है वो कितने राज्यों में लग रहा है। अब आप एक बात सोचना, ये तो आपकी इंडियन ज्योग्राफी का क्वेश्चन है और बड़ा बेसिक क्वेश्चन है, बड़ा आसान बेसिक सा क्वेश्चन है, सिंपल सिंपल बातें पूछी जा रही है। अगर ये गलती हो रही है तो या तो याद नहीं है, या तो मैप ध्यान से दिमाग में नहीं है, या फिर आपने केयरलेसली क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। ये क्वेश्चन तो गलत नहीं होना चाहिए, सब मानोगे मेरी बात, आसान है, इंडियन मैप पे क्वेश्चन बनाया गया। अब देख लेते हैं पाकिस्तान का बॉर्डर गुजरात से लग रहा है, राजस्थान से लग रहा है, पंजाब से लग रहा है। क्या जम्मू कश्मीर स्टेट है? जम्मू कश्मीर आज की तारीख में राज्य नहीं है, स्टेट नहीं है, यूनियन टेरिटरी है। यहां पर बात की जा रही है स्टेट्स की। अब देख लीजिए सारी की सारी स्टेटमेंट और देख लीजिए आपने गलती कहां की और क्यों हुई गलती। उत्तर प्रदेश की सीमा छत्तीसगढ़ से नहीं लगती, बिल्कुल लगती है, सोनभद्र जिले में लगती है, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में लगती है, यह भी बता दूं। तो सोनभद्र जिला है, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है जहां पर वो लगती है। भारत के केवल तीन राज्यों की सीमा पाकिस्तान से लगती है, बिल्कुल सही बात है, तीन ही राज्य हैं जिनकी सीमा पाकिस्तान से लगती है, गुजरात, राजस्थान और पंजाब।
कर्क रेखा मणिपुर से होकर नहीं गुजरती, बिल्कुल सही बात है। कर्क रेखा जो है मणिपुर के दक्षिण से गुजरती है, वो त्रिपुरा और मिजोरम से जरूर जाएगी। गलती हुई, क्यों हुई सोचना जरा, क्या केयरलेस एटीट्यूड था या मैप ही ध्यान नहीं रहा? बी था इसका आंसर। आप में से बहुत सारे बच्चे ए बोल रहे थे। लीजिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। ये क्वेश्चन गलत होने वाला नहीं था, बहुत आसान था बच्चे, गलत होने वाला सवाल नहीं था, आप सबको पता है मेरी बात। <clears throat> मैम तो दिखी नहीं, अरे मैम तो मुझे भी नहीं दिख रही, मुझे भी तुम ही दिखाई देते रहते हो सुबह से शाम तक कि तुम्हारे का सिलेक्शन करा दूं बस हो जाएगा मेरा काम, तुम्हारा सिलेक्शन करा दूं मेरा काम हो जाएगा, बस मुझे यही लगा रहता है सुबह शाम। और तुम बताओ ऐसे क्वेश्चन में गलती करते हो, सच सच बताओ, क्या वो क्वेश्चन गलत होने वाला था? क्या जम्मू और कश्मीर के नाम पे वो गलत होना चाहिए था? सच बताओ। इतने बेसिक से क्वेश्चन में तुमने गलती की है, इसको ध्यान से अटेम्प्ट कर लेना। अब इसको ध्यान से अटेम्प्ट कर लेना, सच बता रहा हूं, नहीं तो बस अब तुम्हारी पिटाई पुटाई हो जाएगी। चलो इसका आंसर देखते हैं। With reference to lithium resources consider the following statement. देखिए आपको पता आज से लगभग लगभग दो ढाई डेकेड पहले, मैं ज्यादा पुरानी बात भी नहीं कर रहा, मैं ढाई डेकेड पच्चीस साल पुरानी बात कर रहा हूं, लगभग पच्चीस साल पहले कहीं अगर लिथियम विथियम मिलता था तो इतना ज्यादा हम एक्साइटेड नहीं होते थे। हमारे लिए लिथियम कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था आज से पच्चीस साल पहले। आज है। क्यों है? आज इसलिए है क्योंकि हम ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रहे हैं। और ग्रीन एनर्जी का मतलब क्या है? ग्रीन एनर्जी का मतलब है सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, हम इसकी तरफ जा रहे हैं। अब ये जो सोलर एनर्जी प्रोड्यूस होती है, विंड एनर्जी प्रोड्यूस होती है, इसे स्टोर करने के लिए बैटरीज यूज की जाती है। और बैटरीज किसकी बनती है? ली आयन, लिथियम की बनती है। इस वजह से आज की तारीख में लिथियम बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। तो जो चीज आज से पच्चीस साल पहले पूरी दुनिया के लिए कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखा करती थी, आज की तारीख में पूरी दुनिया के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स में से बन गया लिथियम। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम आगे चल रहे हैं, हम क्लीन ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रहे हैं और उसके लिए हमें बैटरीज की जरूरत पड़ती है। और वो बैटरी किससे बनती है? लिथियम से बनती है।
ठीक है, पूरी दुनिया में अगर हम लिथियम के रिसोर्सेज की बात करें तो एक बहुत बड़ा एरिया जो सबसे ज्यादा फेमस रहा है इंटरनेशनली लिथियम रिजर्व्स के लिए, और वो है आपका लिथियम ट्रायंगल। लिथियम ट्रायंगल पड़ता है बेटा दक्षिण अमेरिका में, साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका में तीन कंट्रीज हैं जो लिथियम ट्रायंगल को बना रही हैं, अर्जेंटीना, चिली और बोलीविया। तो ये तीनों कंट्रीज जो है लिथियम ट्रायंगल में शामिल हैं। अब ये क्वेश्चन क्यों बनेगा या ये क्वेश्चन मैंने क्यों बनाया आपके लिए? ये क्वेश्चन इस वजह से बनता है बच्चे क्योंकि हाल ही में इंडिया ने अर्जेंटीना में पांच लिथियम जो माइंस है उनको एक्वायर किया है। यहां से इंडिया अब लिथियम को एक्सप्लोर करेगी और इन माइन से निकालेगी और वो इंडिया लाया जाएगा और वो यूज होगा। अब ये किया किसने है, इसके लिए एक एजेंसी यूज की जाती है जिसका नाम है काबिल। ठीक है, नाम है एजेंसी का काबिल, खनिज खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड। तो इसको कहा जाता है, इसकी फुल फॉर्म है खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड। जब हम बात करते हैं एलिमेंट्स की, माइंस की, उनके एक्सप्लोरेशन की, तो पूरी दुनिया में जो अलग अलग कंट्रीज हैं जहां पर हमें एलिमेंट्स के रिजर्व्स मिलते हैं, उनके साथ इंडिया के गठबंधन करवाना, एग्रीमेंट साइन करना, वो सब करवाने की जिम्मेदारी इस एजेंसी की होती है, काबिल की। तो काबिल जो है ये जो भी माइंस होती हैं उनको प्रोक्योर करना, एग्रीमेंट्स करना इंडिया के बिहाफ पे इस एजेंसी की जिम्मेदारी है। यहां पर कहा गया है ओएनजीसी विदेश is responsible for securing lithium blocks overseas. नहीं, ये काम ओएनजीसी विदेश नहीं करता, ये काम करता है काबिल। ओएनजीसी विदेश का काम क्या है? ओएनजीसी रिलेटेड है ऑयल एंड नेचुरल गैस से। तो ओएनजीसी विदेश क्या करेगा? ये ऑयल और नेचुरल गैस के जो भंडार हैं उनको भारत के लिए एक्वायर करने के प्रयास करेगा। तो इसका काम ऑयल और नेचुरल गैस को एक्वायर करना है और काबिल का काम है जो और रिजर्व्स होते हैं, माइंस होती हैं, उनको एक्वायर करना इंडिया के लिए एग्रीमेंट्स के थ्रू। ठीक है, recently geological survey of India discovered lithium reserves in Reasi district of Jammu Kashmir. सही बात है, जम्मू कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट में लिथियम रिजर्व्स मिले हैं, बड़ी मात्रा में मिले हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो राजस्थान में भी एक बहुत बड़ी मात्रा में लिथियम के रिसोर्सेज, लिथियम के रिजर्व्स जो है वो मिले हैं। और ये कहा जा रहा है इंडिया की जो लिथियम की रिक्वायरमेंट है उसे 80% तक पूरा किया जा सकता है उन रिसोर्सेज, उन रिजर्व से। तो पहली वाली स्टेटमेंट सही है, दूसरी वाली स्टेटमेंट सही है, तीसरी वाली जो है गलत हो जाएगी। हमने लॉजिक देख लिया क्यों गलत हो जाएगी। क्या पूछा जा रहा है? करेक्ट पूछा जा रहा है, तो दो करेक्ट हो जाएंगी, बी है करेक्ट आंसर, बी हो गया बेटा आपका करेक्ट आंसर। चलो ये लो नेक्स्ट, इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है। इन्वायरमेंट <clears throat> सर ओएनजीसी अगर ब्राजील में निकलेगा तो किसके जीडीपी में ऐड होगा? बेटा ब्राजील में निकलेगा क्या, क्या मतलब है? ओएनजीसी कंपनी है, ओएनजीसी निकलता कहीं से नहीं है, ओएनजीसी बेटा कंपनी है, ठीक है, ओएनजीसी कंपनी है, ये याद रखना। <coughs> चलो भाई नेक्स्ट। अच्छा, काबिल किसके अंतर्गत आता है? एक बात बताओ, आपके हिसाब से कौन सा वाला ऐसा मंत्रालय है जो माइंस से रिलेटेड होगा? जरा सोचो, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस तो किसके अंतर्गत आ जाएगा? मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंतर्गत आ जाएगा। भाई सीधी बात है ना, किस चीज से रिलेटेड है? माइनिंग से, खनिज से संबंधित है ना, तो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस। अच्छा, एक बच्चा ये भी पूछ रहा था सर ओएनजीसी अगर वहां निकलेगा तो किसकी जीडीपी में ऐड होगा? पहली बात तो ये समझ लो, ओएनजीसी कहीं नहीं निकलेगा, ओएनजीसी एजेंसी का नाम है, कंपनी का नाम है, oil and natural gas corporation. दूसरी बात, अगर आप ये पूछना चाह रहे हो अगर तेल ब्राजील में निकलता तो किसकी जीडीपी में जुड़ेगा, तो मेरे बच्चे अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करते हैं आपको खुद ही आंसर मिल जाता, आपने खुद आंसर दिया है इसका। देखना कैसे, आप कह रहे हो GDP, gross domestic product, domestic मतलब देश की सीमा के अंदर। ये तेल कहां निकला है? भारत में निकला है, ब्राजील में निकला है, किसकी सीमा है, प्रोडक्शन कहां हो रहा है? आपको आंसर मिल जाएगा, थोड़ा लॉजिकली सोचना। जीडीपी का मतलब ये होता है एक देश की सीमा, डोमेस्टिक, एक देश की सीमा के अंदर कितना उत्पादन किया जा रहा है एक साल में, वो होती है जीडीपी। तो अब आप लगा लो कि कौन से देश की सीमा के अंतर्गत आपको मिला है, आंसर आपको मिल जाएगा। तो लॉजिक लगाने की कोशिश किया करो बेटा, आंसर मिल जाते हैं। चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। देखिए आज की तारीख में इंटरनेशनल लेवल पर कोशिश की जा रही है कि कोल, कोयला हो गया या पेट्रोलियम हो गया, इनका यूज बंद किया जाए या खत्म किया जाए और इसको रिप्लेस करे हमारी ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी। उसके लिए बहुत सारे प्रयास भी किए जा रहे हैं। प्लस इसके साथ साथ जो ग्रीन हाउस गैसेस एमिट होती है, ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना है। ये सब कुछ करने के लिए हमें जरूरत है पैसे की। भाई अगर आप चाहते हैं कि हम क्लीन एनर्जी की तरफ जाएं, क्लीन एनर्जी रिसोर्सेज को डेवलप करें, तो उसके लिए हमें टेक्नोलॉजी विकसित करनी पड़ेगी और टेक्नोलॉजी विकसित करने के बाद हमें प्रोडक्शन करना पड़ेगा उनका। उसके लिए चाहिए होता पैसा, सीधी सी बात है। लेकिन अगर देखा जाए तो पूरी दुनिया में बहुत ही कम देश ऐसे हैं जो विकसित हैं, डेवलप्ड है। ज्यादातर कंट्रीज तो डेवलपिंग है या अंडर डेवलप्ड है।
अब आप अगर ये कह देते हैं कि भाई U N F triple C है, United Nations Framework Convention on Climate Change, इसके अंतर्गत जो ग्रीन हाउस गैसेज है उसके उत्पादन को, उसके उत्सर्जन को, एमिशन को आपको कम करना है। तो भाई ठीक है, कम तो मैं कर लूंगा, लेकिन कम करने के लिए मुझे रिसोर्सेज की आवश्यकता होगी, क्योंकि आप चाह रहे हैं मैं क्लीन एनर्जी की तरफ जाऊं। क्लीन एनर्जी आज की तारीख में बड़ी महंगी है। अगर मुझे क्लीन एनर्जी की तरफ जाना है तो वो ग्रेजुअली होगा, धीरे धीरे होगा, और उसके लिए मुझे सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस जो एमिट की वो तो की डेवलप्ड कंट्रीज ने। अपने टाइम में, अपने जमाने में इन्होंने खूब कोयला जलाया, पेट्रोलियम को जलाया और ग्रीन हाउस गैसेस जो है एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दी। आज की तारीख में पूरी दुनिया जो सफर कर रही है वो ज्यादा डेवलप्ड कंट्रीज की वजह से कर रही है, क्योंकि अगर आप हिस्टोरिकली देखोगे, पारंपरिक तौर पर देखोगे, तो यही तो देश थे जिन्होंने ज्यादा से ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन किया है, कोयला जलाया है, ईंधन जलाया है। अब आप हमसे चाहते हैं कि हम क्लीन एनर्जी की तरफ जाएं, लेकिन हमें भी विकास करना है, हम एक, एक, एकदम से नहीं जा सकते, और अगर आप चाहते हैं ट्रांजिशन हो तो उसके लिए आपको हमारा सपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो इसके लिए फंड्स बनाए जाते हैं, फंड्स, और ऐसा ही एक फंड है आपका ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी। ये ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी जो है, इसमें बड़ी-बड़ी कंट्रीज, जो पैसे वाली कंट्रीज है, डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वो अपने कंट्रीब्यूशन देती है, मतलब वो पैसा जो है वो इसमें रखती है, और ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी के थ्रू लोन्स दिए जाते हैं या पैसा दिया जाता है एक लॉन्ग टर्म के लिए अलग-अलग देशों को, बेसिकली डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज को, कि वो अपने यहाँ क्लीन एनर्जी का ट्रांजिशन कर सके, वो अपने यहाँ ग्रीन हाउस गैसेस का जो एमिशन है उसे कम कर सके। और ये जो ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी है, ये यूनाइटेड नेशंस की बहुत सारी कन्वेंशंस, यूनाइटेड नेशंस की बहुत सारी संधियां जो हैं, उन सभी संधियों को सपोर्ट करने के लिए, मतलब उन सभी ट्रीटीज, उन सभी एग्रीमेंट, उन सभी कन्वेंशंस के अंडर जो भी इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, डेवलप, डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज को जो हेल्प की जा रही है, फाइनेंशियल हेल्प, वो इसी के थ्रू की जाती है। इसको कहा जाता है ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी। तो चाहे आप बात कर लीजिए United Nations Convention on Biological Diversity, जिसके अंतर्गत पूरी दुनिया में जो आपकी जैव विविधता है उस जैव विविधता को संरक्षित करने का काम किया जा रहा है, कंजर्व करने का काम किया जा रहा है, तो उसमें भी ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी ही हेल्प कर रही है। चाहे आप बात कर लीजिए Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutants, बेटा परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स वो होते हैं जो सालों साल, कई कई डेकेड्स तक डिग्रेड नहीं हो पाते और एटमॉस्फेयर में या फिर लैंड में एज इट इज पड़े रहते हैं और हमारे एटमॉस्फेयर और लैंड को गंदा करते रहते हैं, दूषित करते रहते हैं, उन्हें कहा जाता है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स। तो उनको भी कम करना, खत्म करना, उसके लिए जो कन्वेंशन है उसे भी सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, यूएनएफ ट्रिपल सी को भी, और उसके साथ साथ United Nation Convention to Combat Desertification. आज की तारीख में अगर आप देखेंगे वर्षा कम होती चली जा रही है, ड्रॉट, सूखा जो है बहुत सारे देशों में वो बढ़ता चला जा रहा है, जिसकी वजह से मरुस्थल या रेगिस्तान जैसी कंडीशंस अब ज्यादा बढ़ती चली जा रही है, तो उसको भी रिवर्स करने के लिए ये हेल्प करता है। बच गया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का अपना या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की अपनी एक सपोर्ट फैसिलिटी है, तो ये डायरेक्टली मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को सपोर्ट नहीं करता, इनडायरेक्टली करता है। ठीक है, तो यहां पर पूछा गया है how many of the above mentioned have global environment facility as their formal financial mechanism. ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के लिए फॉर्मल फाइनेंशियल मैकेनिज्म नहीं है। हाँ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को सपोर्ट ये जरूर करता है, लेकिन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंतर्गत अलग से एक फाइनेंशियल फैसिलिटी बनाई गई है, पैसा उसमें रखवाया जाता है, तो ये नहीं होगा। ठीक है, ऊपर के तीन सही हैं, लास्ट वाला गलत है। याद रखना, ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी बेसिकली अलग अलग कंट्रीज जो इनिशिएटिव लेती हैं क्लीन एनर्जी ग्रीन एनर्जी को लेकर, उसको सपोर्ट करने के लिए है। वहां पर ये पैसा प्रोवाइड करते हैं, फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करते हैं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कोई डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता, इनडायरेक्टली जरूर करता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी, तीन सही है, ऊपर वाली तीन। लो भाई एट्थ क्वेश्चन पर आओ। Aboriginal and Torres Strait Islander voice. अच्छा, ऐसे क्वेश्चन किए हैं कभी तुमने? सच बताना। हाँ भाई, ऐसे क्वेश्चन कभी किए हैं तुमने? जल्दी जल्दी क्वेश्चंस कर लो, आज जल्दी छोड़नी है क्लास मुझे दस मिनट पहले, क्योंकि मेरी क्लास है पेड में। जल्दी जल्दी कर लो। देखो बेसिकली है क्या, ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड है। ऑस्ट्रेलिया में भी एक <clears throat> ऑस्ट्रेलिया में रिसेंटली अगर आप देखोगे आ, एक वोटिंग कराई गई थी, रेफरेंडम कहा जाता है जिसे। मैंने आपको पॉलिटी में भी पढ़ा है रेफरेंडम के बारे में। रेफरेंडम होता क्या है? रेफरेंडम में बेसिकली सरकार क्या करती है, कोई इंपॉर्टेंट इशू, कोई इंपॉर्टेंट मुद्दा उसे जनता के सामने रख देती है और जनता से वोटिंग करा लेती है। जनता जिस डायरेक्शन में वोटिंग करती है वही डिसीजन फिर गवर्नमेंट आगे चल के ले लेती है, वो होता है बेसिकली। तो रिसेंटली एक रेफरेंडम ऑस्ट्रेलिया में कराया गया है। ये डिमांड उठ रही थी कि ऑस्ट्रेलिया में जो एब ओरिजिनल्स हैं, बेटा एब ओरिजिनल्स उन्हें कहा जाता है जो एक स्थान के मूल निवासी होते हैं। ज़्यादातर अलग अलग देशों में उस स्थान पर पहले जनजातीय लोग रहा करते थे, चाहे आप ऑस्ट्रेलिया की बात कर लो, चाहे यूएसए की बात कर लो, चाहे इंडिया की बात कर लो, तो उन्हीं को नाम दे दिया जाता है अलग अलग कंट्री में एब ओरिजिनल। तो ऑस्ट्रेलिया के जो एब ओरिजिनल्स हैं वो डिमांड कर रहे थे कि भाई हमें ऑस्ट्रेलिया के ओरिजिनल सिटीजन होने का टैग दिया जाए और इसीलिए एक अलग से कमीशन बनाया जाए और वो कमीशन हमारी कंडीशन में इंप्रूवमेंट लाने के लिए सिफारिशें देगा, जिसके लिए ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो उसको लेकर ऑस्ट्रेलिया में रिसेंटली एक रेफरेंडम कराया गया था और उसी से संबंधित है आपका Aboriginal and Torres Strait Islander voice. तो ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड हो जाता है। A referendum conducted in Australia to recognize the first people of Australia under its constitution. हालांकि रेफरेंडम फेल हो गया, रेफरेंडम पास नहीं हो पाया है, मतलब रेफरेंडम में जो प्रस्ताव रखवाया गया था, जो रेजोल्यूशन लाया गया था, वो पास नहीं हो पाया, तो रेफरेंडम फेल हो गया। बट ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड ये था। लो भाई अगले सवाल पर आ जाओ। Ecotype, ecotype again environment से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। आज मैंने कहा था इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, आज कहा था मैंने आपसे। इकोटाइप पढ़ा है ये वर्ड, ये बेसिक, ये बेसिक इन्वायरमेंट है, ये बेसिक। देखो जब आप इन्वायरमेंट पढ़ते हो ना, बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आता इन्वायरमेंट में हम क्या पढ़ें, है ना। ये होता है ना कि आप लेकर तो बैठ जाते हो, आप सोचते भी हो कि चलो मैं इन्वायरमेंट पढ़ लेता हूँ, बट अल्टीमेटली प्रॉब्लम ये आती है कि इन्वायरमेंट को मैं क्या पढ़े, किस तरीके से पढ़े, क्या होनी चाहिए सोच। इन्वायरमेंट में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट्स, आपको वो बेसिक कॉन्सेप्ट्स पढ़ने होते हैं बेसिकली, जैसे इकोटोन या फिर ये हो गया इकोटाइप, ये जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है ना, इन पे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो पहले इनको समझा करो, इनको पढ़ा करो कि इकोलॉजिकल नीश क्या होता है, बायोम्स क्या हैं, पिरामिड्स क्या होते हैं, पिरामिड ऑफ एनर्जी कैसा है, पिरामिड ऑफ नंबर कैसा है, इन्वर्टेड होगा, उल्टा होगा तो उसका मतलब क्या है, सीधा पिरामिड बनेगा तो उसका मतलब क्या है, ये बेसिक्स होते हैं। तो जब आप इन्हें पढ़ लेते हैं क्वेश्चन आपको उसी पर मिल जाते हैं। यहां पर वर्ड है इकोटाइप, ठीक है, इकोटाइप मैं बताता हूं आपको इकोटाइप का मतलब क्या है।
एक ही स्पीशीज को आप पकड़ लीजिए, ठीक है, एक ही स्पीशी को पकड़ लीजिए, एक ही प्रजाति को पकड़ लीजिए, एक ही प्रजाति। अगर एक प्रजाति दो अलग अलग वातावरणों में पले बढ़ेगी, अगर एक ही प्रजाति अलग अलग क्लाइमेट में, अलग अलग वातावरण में डेवलप होगी, तो उसकी जो फीचर्स हैं उनमें भी क्लाइमेट के अकॉर्डिंग चेंजेस आएंगे। सही है, ऐसा होता है ना। आप चलो जानवरों को छोड़ो, आप हमारी बात कर लो ह्यूमन बींग्स की। ह्यूमन बींग्स में कुछ ऐसे भी हैं जो रेगिस्तान में रहते हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो पहाड़ों में रहते हैं, और कुछ ऐसे लोग हैं जो प्लेन्स में रहते हैं। अगर आप पहाड़ों में रहने वाले लोगों को देखोगे, हैं तो वो ह्यूमन बींग्स, हैं तो मनुष्य, लेकिन उनकी फीचर्स, उनके फेशियल फीचर्स वो हमसे अलग हैं। उनकी ठंड को बर्दाश्त करने की क्षमता हमसे अलग होगी। ऐसे जो मरुस्थल में रहेंगे, रेगिस्तान में रहेंगे, उनकी अलग होगी, प्लेन्स वालों की, मैदानी क्षेत्र वालों की अलग होगी। क्यों? क्योंकि ये अलग अलग क्लाइमेट में पले बड़े हैं। तो जब एक ही प्रजाति, एक ही स्पीशी अलग अलग इन्वायरमेंट, अलग अलग क्लाइमेट के अंडर डेवलप होती है, तो उसकी फीचर्स अलग अलग हो जाती है। यहां पर अगर आप देखोगे, a genetically distinct population of a species that is adapted to a specific environment. किसी प्रजाति की आनुवांशिक रूप से भिन्न समष्टि जो किसी विशिष्ट वातावरण के लिए अनुकूलित होती है। तो हैं दोनों एक ही प्रजाति के, हैं दोनों एक ही स्पीशीज के, लेकिन क्योंकि अलग-अलग इन्वायरमेंट, अलग-अलग क्लाइमेट में रह रहे हैं, वहां पर डेवलप हो रहे हैं, वहां पर इनका विकास हुआ है, वहां पर ये बड़े हुए हैं, इस वजह से इनकी स्पेसिफिक फीचर्स हो जाती है, जो फीचर्स उसी क्लाइमेटिक रीजन में, उसी क्लाइमेटिक कंडीशन में देखी जाती है। करेक्ट आंसर है बेटा इसका ऑप्शन नंबर बी। ये होता है इकोटाइप, ठीक है, ये होता है आपका इकोटाइप। और ये लो दस क्वेश्चन कर लेते हैं। आज का दसवां सवाल ग्लेशियर के ऊपर है, ग्लेशियर। और मौका मिला तो इसके बाद एक और कर लेंगे, अगर तुम जल्दी जल्दी जवाब दे दोगे तो एक और क्वेश्चन कर पाएंगे। सर आप एक सेशन लाइए, सर आप एक सेशन लाइए, ये लाइए वो लाइए, सारा ही मैं ले आऊं।
देखो, अगर तुम कुछ चीज़ पढ़ो या कोई तुम्हें कोई चीज़ पढ़ाए और उसके बाद तुम भूल जाओ तो इसका फ़ायदा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अल्टीमेटली आगे जाके तो कई महीने बाद एग्जाम देना है, तब तक तो ये दिमाग से ही निकल गया होगा, फिर फिर कैसे मजा आएगा। पढ़ो इस तरीके से या पढ़ाना इस तरीके से चाहिए बच्चा लॉन्ग टर्म तक याद रखे या कनेक्ट कर सके, ठीक है। जैसे इको टाइप, देखो इको टाइप ये किससे बना है? दो शब्दों से बना है ना ये, इको और टाइप। इको को समझ लो इकोलॉजी, इको क्या है? इकोलॉजी। इकोलॉजी मतलब आप वातावरण की बात कर रहे हो ना, इकोलॉजी क्या होता है? इकोलॉजी वातावरण को ही कहा जाता है। ये वातावरण हो गया। वातावरण की वजह से आपका प्रकार, वातावरण की वजह से आपका प्रकार चेंज हुआ है, उसको कह देना इको टाइप। अगर आप सर्दियों वाली जगह पे रहते, अगर आप ठंडी जगह पे रहते तो आप उस तरीके से अडेप्ट हो जाते, अगर आप गर्म जगह पे रहते तो आप उस तरीके से अडेप्ट हो जाते, आपकी बॉडी उस तरीके से अडेप्ट हो जाती है। तो इको प्लस टाइप, इकोलॉजी की वजह से जब आपके प्रकार में बदलाव आ जाता है, रहोगे तो इंसान ही, रहोगे तो मनुष्य ही, लेकिन मनुष्य भी जिस वातावरण में रहेगा उसके हिसाब से ढल जाएगा, वो हो जाएगा इको टाइप। अब तो नहीं भूलोगे, याद रहेगा। चलो इसको देख लेते हैं अब दसवें सवाल को। बेटा इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। यहां जितने ग्लेशियर्स दिए गए हैं, यहां जितने ग्लेशियर्स दिए गए हैं वो सब सही मैच है। ये सब न्यूज में रहते, सारे के सारे न्यूज में रहते। स्पेशली अगर मैं बात करता हूं इसकी, ठीक है, अगर मैं इसकी बात करता हूं श्लांटकीज, श्लांटकीज, श्लांटकीज ऑस्ट्रिया में पड़ता है। ऑस्ट्रिया एक कंट्री है यूरोप में। श्लांटकीज ऑस्ट्रिया में सबसे तेजी से पिघलने वाला ग्लेशियर है, उसको लेकर न्यूज बनी थी कि भाई बड़ी तेजी से ग्लेशियर जो है वो पिघल रहा है। ऐसे ही अगर आप बात करते हैं थ्वेट्स ग्लेशियर, ये बहुत न्यूज में रहता है, तो थ्वेट्स एंटार्क्टिक में है। स्टेनस्ट्रप की अगर आप बात करोगे ये ग्रीनलैंड में है, और स्लांटकीज ऑस्ट्रिया में है। तीनों के तीनों सही मार्क्ड है। ऐसी चीजें एग्जाम में क्वेश्चन बन जाती हैं अगर वो न्यूज में रहती हैं, तो इन पे थोड़ी नजर रखा करो। और ये लो आज का फाइनल क्वेश्चन है, एक सेकंड, ये वाला नहीं है, ये है आज का फाइनल क्वेश्चन, ये तुम्हारा होमवर्क है। इसका जवाब बेटा तुम दोगे कमेंट सेक्शन में। मेरी पेड क्लास है तो मुझे आज क्लास यहीं तक रखनी पड़ेगी, यहाँ तक रोकनी पड़ेगी। ये आपका आर्ट और कल्चर का क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपका आर्ट और कल्चर का क्वेश्चन है, तो इसका जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। चलो भाई आज के लिए इतना ही है। अब पेड क्लास का समय हो रहा है, मुझे जाना पड़ेगा। मैप समझ में नहीं आता बेटा, मैप पे किसी और दिन बात करूंगा, आज नहीं कर पाऊंगा, आज समय नहीं है मेरे पास। ये रहा बेटा मेरा टेलीग्राम चैनल, यहाँ पर आप लोग जुड़ सकते हैं, डेली बेसिस पे अपनी तैयारी कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि ना केवल पॉलिटी, उसके साथ साथ ज्योग्राफी, इकोनॉमी करवा ही दी है, इन्वायरमेंट भी लेकर आ गया हूँ और हिस्ट्री भी लेकर आ गया हूँ। तो कोशिश करेंगे करंट अफेयर्स में जितना कुछ रहा है, जो कुछ हम लिंक कर सकते हैं वो सब। सर महापैक में आपका कौन सा क्लास है प्लीज़? बेटा महापैक में प्रीलिम्स जयते बैच में क्लास है, ठीक है। तो चलो यहाँ पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। Mains answer writing by Ankit sir, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर क्लास की पीडीएफ, क्लास का लिंक, नोटिफिकेशन सब कुछ मिल जाता है। ये दो नंबर हैं, आप इन दोनों नंबर पर कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए बैचेस की वो मिल जाएगी। इसके साथ साथ नए बैचेस के बारे में भी सुन लो। अगर आप महापैक में हैं या अगर आप महापैक में जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं, इसमें आपको सब कुछ मिल जाता है। सब कुछ से मेरा मतलब है जितने हमारे बैचेस चल रहे हैं, चाहे प्रीलिम्स का, चाहे मेंस का, चाहे फाउंडेशन, चाहे ऑप्शनल, चाहे आंसर राइटिंग, एसे राइटिंग, सब कुछ है इसमें। करना क्या है, मेरा कोड यूज़ करना है Y three sixty five, Y three sixty five लगा के एडमिशन लोगे और सस्ता हो जाएगा सत्रह हज़ार नौ सौ के आसपास। कोशिश करना कि इसे कहाँ से लो, कोशिश करना कि इसे कहाँ से लो, इसे लो अड्डा की एप्लीकेशन के थ्रू। अड्डा की एप्लीकेशन पे फ्री कॉइन्स है, वो भी लगा लेना। इसके साथ साथ अगर आप 2024 के ही एस्पिरेंट है तो क्रैश कोर्स है आपके लिए। क्रैश कोर्स के साथ साथ टेस्ट सीरीज का कॉम्बो भी है। अगर आप अलग से लेना चाहते हैं तो अलग से भी क्रैश कोर्स है, और टेस्ट सीरीज अलग से लेना चाहते हैं तो वो भी है Y three sixty five S लगा लेना टेस्ट सीरीज के लिए। एक चीज और, एक सेकंड देना मुझे, एक चीज और बता दूं आपको कि भाई हाँ, adda247 IAS पर एक बहुत स्पेशल सेशन होने वाला है। मैं सेशन के बारे में आपको बता देता हूं। और कहां चला गया वो सेशन, अरे ये रहा, रीस्टार्ट। तो 1 मार्च को दोपहर 1 बजे आपको हमारे साथ जुड़ना है, बिल्कुल भूलिएगा मत। बहुत स्पेशल सेशन होने वाला, बहुत खास होने वाला है सेशन। खास इस वजह से क्योंकि एक बहुत लंबी जर्नी रही है हमारी, उस पर बात करेंगे। आपके लिए क्या कुछ खास हम लेकर आ रहे हैं, हम उस पर बात करेंगे। तो 1 मार्च को दोपहर 1 बजे जुड़ना मत भूलिएगा, पूरी टीम जुड़ेगी आपके साथ। और बैचेस में एडमिशन लेना, अड्डा की एप्लीकेशन का यूज़ करना, मेरा कोड लगा लेना Y three sixty five और एडमिशन ले लेना। Thank you everyone, मिलते हैं आपसे कल। और जो बच्चे पेड बैचेस में, बेटा आपसे अभी थोड़ी देर में मिलता हूँ, 5 बजे क्लास शुरू हो जाएगी।